भाई कैसे हैं?
जी ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएँ?
कैसी जा रही है पढ़ाई?
लगे हुए हैं, करने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ थोड़ा यहाँ पे आके थोड़ा आपको और काम भी करने पड़ते हैं, आपको कपड़े भी धोने होते हैं, आपको खाना भी पकाना होता है, फिर खाना पकाने के लिए आपने ग्रॉसरी करने भी जाना होता है। तो जो बाकी के काम होते हैं उसमें भी काफ़ी टाइम लग जाता है। तो उसके साथ-साथ पढ़ाई को मैनेज करना थोड़ा-सा मुश्किल हो जाता है, लेकिन करने पड़ती है क्योंकि ज़रूरी है।
अच्छा, आप ऑडियंस को बताएँगे आप क्या पढ़े हैं यहाँ पे?
मैं यहाँ पे फैकल्टी ऑफ socialsciences में हूँ और यहाँ पे मैं पीएचडी कर रहा हूँ और अभी मेरा सेकंड ईयर स्टार्ट हुआ है। रिसेंटली मैंने अपना कोर्स वर्क कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पे डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के जो पैटर्न है वो डिफरेंट है। तो कुछ डिपार्टमेंट्स में ये होता है कि आपको कोर्स वर्क कंप्लीट करने के बाद एक टर्म में कम्प्रिहेंसिव करना पड़ता है, लेकिन मेरी मेरी डिग्री में ये है कि हम मुझे एक साल तक कम्प्रिहेंसिव को लेकर चलना है।
सही।
तो अब मेरा सेकंड ईयर स्टार्ट हुआ है, it's a comprehensive exams. जी
तो सबसे पहले तो ये बताएँगे आपने एडमिशन कैसे सिक्योर किया?
एडमिशन का मेरा जो प्रोसीजर था वो बड़ा लेंथी था। मैंने मैं बस सोचता रह गया कि आइल्स करूं। सबसे पहले तो जो बेसिक चीज़ है वो आइल्स है। ये व्यूअर्स के लिए भी है कि जो आना चाहता है, जो सीरियस है, उसकी सबसे पहले निशानी यही है कि वो आइल्स कर ले। अगर वो आइल्स नहीं कर रहा तो वो सिर्फ सोच रहा है, उसका एक ख्याल है या उसका एक ख्वाब है। अगर आइल्स नहीं कर रहे तो सिर्फ आप सोच रहे हैं, आ नहीं रहे। अगर आप आइल्स कर लेते हैं तो इसका मतलब यह है कि आप वाकई सीरियस हैं और आना चाहते हैं। तो सबसे पहले तो आपने आइल्स करना है। आइल्स करना हम पाकिस्तानियों के लिए थोड़ा मुश्किल है। किसी भी नॉन इंग्लिश के लिए आइल्स करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, आपको एक डेडिकेटेड टाइम देना पड़ता है और कुछ उसकी कुछ टफ भी होता है थोड़ा सा किसी के लिए, किसी के लिए इतना टफ नहीं होता।
एग्जैक्टली।
लेकिन अभी रिसेंटली एक डेवलपमेंट हुई है आइल्स में। पहले तो ये होता था कि आपने आइल्स का एग्ज़ाम दिया है तो अगर आपका किसी एक सेक्शन में बैंड कम आ गया तो आपके पास ये चॉइस नहीं थी कि आप उस सेक्शन को इम्प्रूव कर सकें, तो आपको दोबारा से जो है वो आइल्स की कंप्लीट फ़ी जो है वो सबमिट करनी पड़ती थी और फिर आपको दोबारा सारे एग्ज़ाम से गुजरना पड़ता था। तो अब जो है मार्च की 16 से 2023 मार्च 16 से ये एक चेंज आ रहा है आइल्स में कि अगर किसी एक बैंड में आपका जो है, किसी एक सेक्शन में आपका बैंड अगर कम है तो उस उसको आप स्पेसिफिकली उसको इम्प्रूव कर सकते हैं। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, ये अब तक नहीं थी।
ये तो बड़ी अच्छी है, ये तो वाकई बहुत बड़ी चीज़ है, वरना बच्चे को पूरा उनको तीस से चालीस हज़ार खर्च करने काफ़ी।
<laughs> अदरवाइज या एग्जैक्टली चालीस हजार देना सिर्फ एक टेस्ट के लिए हम यूज टू नहीं है ना, क्योंकि हम तो चालीस हजार में या तो पूरी डिग्री कर लेते हैं या फिर एक सेमेस्टर की जो हमारी टर्म होती है।
<laughs>
मेरी मास्टर की पूरी डिग्री जो है वो चालीस हजार से कम की थी, कोई तीस पच्चीस हजार में थी, और उसमें मुझे एक दफ़ा बारह हजार का स्कॉलरशिप भी मिल गया था और शहबाज शरीफ वाला लैपटॉप भी मिल गया था। तो वो जितने की फीस थी उससे ज़्यादा जो है वापस मिल गया था।
क्या बात है। हालांकि बच्चों को आइडिया नहीं है कि यहाँ एक एक दिन में 200 डॉलर वो बना लेंगे या नहीं?
अच्छा ज- अ, जितना आसान वहाँ पे लगता है ना, उतना आसान यहाँ पे होता नहीं है, क्योंकि आप जब इस सिचुएशन में नहीं होते, तो आप चीज़ों को आइडियलाइज़ कर रहे होते हैं। तो जब आप आइडियलाइज़ कर रहे होते हैं, तो आप उन सख्तियों को एक्चुअली झेल नहीं रहे होते, या आप स्क्रीन पे सिर्फ देख रहे होते हैं, क्या मौसम है, क्या सुनो कितनी अच्छी लग रही है, बिल्डिंग्स कितनी अच्छी हैं। तो <laughs> जब आप यहाँ पर आते हो तो फिर आपको पता चलता है। लेकिन इट्स डिफरेंट अगर आप अंडर ग्रेजुएट में या ग्रेजुएट में आते हैं, मास्टर्स तक में आते हैं, तो लाइफ स्टाइल थोड़ा डिफरेंट होता है। पीएचडी में थोड़ा ज़्यादा डिफ़िकल्टी ज़्यादा होती है, क्योंकि यहाँ पे आपको पीएचडी में जो है वो दोस्त कम बनते हैं, क्लासेस की जो स्ट्रेंथ होती है वो कम होती है 10 से 15 और जिस तरह से मैंने किया था, मैं तो ऑनलाइन था, तो मैं किसी को भी नहीं जानता था 1 साल तक, जब तक मैं यहाँ पर नहीं आया था।
अच्छा, स सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो मुझे सुनने को मिलता है वो ये है कि प्रपोज़ल कैसे लिखें?
अच्छा जी, प्रपोज़ल से पहले वाली जो चीज़ है, मैं पहले उस पे थोड़ा-सा अ, बता देता हूँ। प्रपोज़ल लिखने से पहले आपको जो है, आपको लेनी है एक्सेप्टेंस प्रोफ़ेसर से। वो वो प्रपोज़ल से पहले है, क्योंकि प्रपोज़ल आपको सबमिट करना होता है while submitting your application for the admission.
प्रपोज़ल से पहले? नहीं मतलब एक हाँ, मैं वो उस नहीं वो प्री प्रपोज़ल उसी की बात कर रहा हूँ।
हाँ। प्री प्रपोज़ल जो होता है, वो तो बहुत शॉर्ट सा होता है। एक मैंने एक बना लिया था जनरल, जिसमें मैंने अपनी सारी डिटेल्स डाल दी थी। तो फिर जब मैं किसी प्रोफ़ेसर को ईमेल करता था, तो मैं उस प्रोफ़ेसर का ईमेल वहाँ पे उस प्रोफ़ेसर का नाम और उस प्रोफ़ेसर की जो यूनिवर्सिटी होती थी, वो उसमें डाल के मैं वो प्रपोज़ल जो है वो सेंड कर देता था। तो मुझे हर बार वो प्रपोज़ल नहीं लिखना पड़ता था। एक जनरल फ़ॉर्मेट बना लें, जिसमें आप नाम छोड़ दें, यूनिवर्सिटी छोड़ दें और जो है फिर जिस जिसको आप ईमेल कर रहे हैं, उसका नाम डाल के आप सेंड करते जाएँ।
नहीं तो आपको वो रिसर्च एरिया नहीं लिखना पड़ता था जो कहते हैं कि प्रोफ़ेसर को शो करो?
अच्छा, जो प्रोफ़ेसर को जो आप ईमेल करते हैं, वो इतना लेंथी नहीं होता, वो वन पेजर होता है। तो वन पेजर में आपने सिर्फ़ आपने थोड़ा-सा आइडिया देना है अपनी रिसर्च के बारे में, तो वो अगर इंटरेस्ट अगर मैच कर जाते हैं, तो वो आपको गो अहेड दे देता है प्रोफ़ेसर। उसके बाद फिर आप एडमिशन की तरफ जाते हैं। तो जब आप एडमिशन फाइल करते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी के ऊपर, तो वहाँ पे फिर आपको एक प्रो प्रॉपर प्रपोज़ल जो है सबमिट करना पड़ता है।
बहुत सारे स्टूडेंट्स यही कहते हैं कि सर हमने मेल किया लेकिन हमें कोई रिप्लाई नहीं आया।
एग्ज़ैक्टली ऐसा ही होता है और वो सही कहते हैं। उसकी एक वजह तो ये भी है कि हम शायद ईमेल ही ठीक नहीं करते, हमें ईमेल करनी ही नहीं आती।
हाँ, वही, यही यही एक सवाल है कि ईमेल कैसे लिखनी है?
तो स ईमेल कैसे लिखनी है वो एक तो आप एक जनरल फ़ॉर्मेट्स जो हैं वो देख लें इंटरनेट के ऊपर। बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ अवेलेबल हैं कि अगर आपने प्रोफ़ेसर को एड्रेस कर रहे हैं, तो आपने प्रोफ़ेसर को एड्रेस करना किस तरह से। अब मैंने जो लिखा हुआ था, मैंने थोड़ा-सा स्मार्ट वे जो अपनाया हुआ था, वो ये था कि मैं जो हूँ, मैंने जो है वो प्रोफ़ेसर का नाम हर ईमेल में मैं लिखता था, जिस भी प्रोफ़ेसर को मैं ईमेल करता था।
वही, वही, वही।
तो इससे ये होता है कि थोड़ा-सा उसका इंटरेस्ट जो है वो डेवलप हो जाता है। वो ये नहीं समझता कि इसने एक जनरल ईमेल जो है वो कॉपी की हुई है और हर एक को वही सेंड करता जा रहा है। तो जिस भी प्रोफ़ेसर को आप ईमेल करें उसका नाम होना बहुत ज़रूरी है, उसका यूनिवर्सिटी का नाम होना बहुत ज़रूरी है। थोड़ा-सा उसके बारे में आप लिख दें कि मैंने आपकी प्रोफ़ाइल सर्च की यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से, तो यहाँ मैंने आपके रिसर्च इंटरेस्ट देखे, तो थोड़ा-सा 1-2 लाइन्स अगर आप लिख देंगे तो वो प्रोफ़ेसर को इंटरेस्टिंग लगेगी और वो कम से कम सोचेगा ज़रूर कि मैं इसको रिस्पॉन्ड करूँ या ना करूँ। लेकिन अगर हम अपनी ईमेल में ही हमारे टाइपो एरर्स होंगे, ईमेल के फ़ॉर्मेट ही हमारा ठीक नहीं होगा, तो फिर मेरे ख़्याल से प्रोफ़ेसर बॉदर ही नहीं करता कि मैं इसको कुछ रिस्पॉन्ड भी करूँ या ना करूँ, वो नहीं करेगा डेफ़िनिटली क्योंकि यहाँ पे कनाडा में पूरी दुनिया आना चाहती है। तो
और एक और शाहज़ेब की मैं बात बता दूं कि शाहज़ेब कनाडा के स्कॉलरशिप पे है जो कि बहुत मुश्किल होता है यानी नियरली इम्पॉसिबल लगता है मुझे तो।
हाँ। अच्छा अ, कनाडा में डिफ़रेंस ये है कि जिस तरह से न्यूज़ीलैंड और ऑस्ट्रेलिया और चाइना और जिस तरह से कोरिया हो गया, यहाँ पे आपको Fully Funded स्कॉलरशिप्स मिलती हैं। Fully funded in the sense वो आपका ट्रैवल भी कवर करते हैं, वो आपका लिविंग एक्सपेंस भी कवर कर रहे होते हैं।
एयरलाइन टिकट भी थी आपकी?
हाँ जी, वो एयरलाइन टिकट चाइना में भी ऐसा ही है।
क्या बात।
तो चाइना वाले भी अगर आपका एडमिशन हो जाए स्कॉलरशिप के ऊपर तो आपको एयरलाइन टिकट भी मिलेगी। एक एक दफ़ा की आने की मिलेगी और एक दफ़ा जब आप डिग्री कंप्लीट कर देते हैं वो दरमियान में जो आप आएँगे वो आपका अपना खर्चा होगा। तो उसके अलावा जो खाने का है वो भी पैसे वो पे करेंगे, एक अमाउंट जो है और उसके अलावा जो रहने का जो खर्चा है वो भी पे करेंगे और जो फ़ोटोकॉपीज़ और ये चीज़ें जो हैं वो भी वो पे करते हैं। कनाडा में ऐसी कुछ स्कॉलरशिप्स हैं लेकिन मैंने अभी तक ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं देखा जो ऐसे किसी स्कॉलरशिप पे आया हो। क्योंकि कनाडा जो है वो बहुत बड़ा रेवेन्यू जनरेट करता है स्टूडेंट्स से।
मैं वो देख रहा था कोई टू बिलियन समथिंग।
बहुत, बहुत बड़ा रेवेन्यू है, इससे भी बढ़ गया। फिर ये जो आइल्ट्स ये जो इनका इंग्लिश कंट्रीज़ का जो कोलैबोरेशन है, ये जो आइल्ट्स के जितने भी पैसे होते हैं, सारे फिर इनमें डिस डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। तो कनाडा में स्कॉलरशिप्स Fully Funded तो नहीं है लेकिन और तरह की बहुत सारी स्कॉलरशिप हैं। Let's say कि आप मास्टर में आते हैं, तो मास्टर में आपको फर्स्ट ईयर में एक स्कॉलरशिप मिलती है जिसमें आपको हर टर्म में 3 टर्म्स होती हैं, तो 3 या 2 टर्म्स में आपको जो है $3000 जो है स्कॉलरशिप मिलती है। लेकिन मास्टर की फ़ीस क्योंकि ज़्यादा होती है, तकरीबन 12 से 14 हज़ार तक बन जाती है।
सही है।
तो अगर आपके पास रिसोर्सेज़ हैं, अगर आप पहले साल में तीन से 30 से 35 लाख रुपए जमा कर सकते हैं, तभी कनाडा आने का सोचें। अदरवाइज़ यहाँ पर आजकल हालात वैसे नहीं हैं जैसे पहले थे। क्योंकि जब मेरे दोस्त आए थे यहाँ पे तो उस वक़्त वो $70 में $80 में अपने पूरे महीने की ग्रो ग्रोसरी कर लेते थे। और आजकल जो है वो मेरा तो 250 से अबव ही है पर मंथ।
मतलब बारह तेरह सौ में डॉलर हो तो गुजारा हो जाता है महीने।
हाँ, तो वो कमाना काफ़ी मुश्किल है और जॉब्स करनी पड़ती हैं आपको। अब सेल्स की जॉब्स जो होती हैं उनकी रिक्वायरमेंट होती है कि आपने खड़े रहना है, तो अगर आप 8 घंटे जॉब करते हैं या 10 घंटे जॉब करते हैं तो इट इट रियली मैटर्स. अगर आपने इस तरह की पहले कोई जॉब नहीं की, आपकी आपकी टाँगों का कोई मसला है, घुटने का कोई मसला है, पाँव का कोई मसला है, तो वो बड़ा प्रॉब्लमैटिक हो जाता है। लेकिन अभी रिसेंटली कैनेडियन गवर्नमेंट की तरफ से जो डेवलपमेंट हुई है, तो स्टूडेंट्स को अलाउ कर दिया गया है कि वो 20 घंटे से ज़्यादा काम कर सकते हैं पर वीक। अब से पहले ये था कि एक स्टूडेंट जो है वो एक हफ्ते में सिर्फ 20 घंटे काम कर सकता था। अब ये है 2023 दिसंबर तक अनलिमिटेड आवर्स अलाउड है, तो आप जहाँ भी काम कर सकते हैं, जितना मर्ज़ी चाहें काम कर सकते हैं। लेकिन डेफिनेटली अगर आप फुल टाइम जॉब करेंगे तो आपकी स्टडीज़ जो हैं वो कंप्रोमाइज़ होंगी, जितनी टर्म्स ज़्यादा होंगी उतनी ज़्यादा फिर आपको फ़ीस देनी पड़ेगी, वो बात तकरीबन एक ही बन जाती है।
अक्सर स्टूडेंट पूछते हैं कि सर कंसल्टेंट कंसल्टेंट आप बताएँगे कंसल्टेंट की कोई ज़रूरत है? मैं इस पर देख भी लूँ एक मिनट। तो कंसल्टेंट की कोई ज़रूरत है आपके ख्याल में?
अच्छा जी, कंसल्टेंट्स के बारे में मेरा ये ख़्याल है, पहले तो मैं ये बता दूँ कि जब मैं आया था तो मैंने किसी कंसल्टेंट से कंसल्टेंसी नहीं ली थी, किसी भी कंसल्टेंट से। तो मेरा कंसल्टेंट एक दोस्त था जिससे मैं कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो पूछ लिया करता था, तो वो भी मुझे बता देता था काफ़ काफ़ी कुछ।
मैं खुद
तो बाकी ये है कि मैं खुद सर्च करता था, देखता था, प्रपोज़ल मुझे बहुत पहले से मैं लिखता आया हूँ, तो प्रपोज़ल मुझे बनाने आते थे, ईमेल्स क्योंकि मैं जॉब्स करता रहा हूँ।
बहुत पहले से यानी अजय
मतलब मास्टर्स में क्योंकि हम सोशल साइंसेज़ में हमारा राइटिंग के ऊपर थोड़ा ज़्यादा फ़ोकस होता है, तो उसमें हम चीज़ें देख लेते हैं और फिर जॉब भी मैंने काफ़ी अरसा की है, तो उसमें भी ईमेल्स वगैरह जो है आप लिखना सीख जाते हो। तो कंसल्टेंट्स अगर कोई कंसल्टेंट ऐसा है, मैं जान सुना है मैंने, जानता नहीं हूँ, ऐसे कंसल्टेंट्स हैं जो अ, 30, 40, 50 हज़ार तक में आपका काम कर देते हैं।
मतलब आपका
और यहाँ पे मैंने
मतलब इसमें प्रपोजल भी लिख देंगे कि
अ, इट डिपेंड्स और यहाँ पे ऐसे लोग भी देखे हैं मैंने जो इतने पैसे देकर आए हैं और यहाँ पे मैंने ऐसे लोग भी देखे हैं जो 12 से 14 लाख रुपए एक कंसल्टेंट को देकर यहाँ पर आए हैं।
लिखवा देंगे किसी से?
इस वक्त मैं उनको जानता हूँ यहाँ पे।
एज ए स्टूडेंट?
हाँ, मतलब वो ये कहते हैं कि जब हम इतने पैसे दे रहे हैं तो हम कुछ करेंगे नहीं, तो कंसल्टेंट ही सब कुछ करता है। कंसल्टेंट कहता है कि अगर सब कुछ मैंने ही करना है तो फिर इतने पैसे हैं, तो वो आपका फिर हेडेक नहीं होता, वो सारा कुछ बनाएगा, प्रपोज़ल भी बनाएगा, टीचर से, प्रोफेसर से एक्सेप्टेंस भी लेगा और ये सारा कुछ वो वक़्त के साथ-साथ करता जाएगा और एट द एंड आपको जो है उसको 12 लाख दे देंगे।
मतलब अगर आपका इंटरेस्ट ना हो जिस फील्ड का उसने प्रपोजल बना के दे दिए तो वो आप बाद में चेंज हो जाता है यानी?
हाँ। ये जो कंसल्टेंट्स होते हैं ये फिर क्या करते हैं कि ये प्रपोज़ल फिर सेव भी कर रखते हैं अपने पास, तो उसको एडिटिंग थोड़ी बहुत करके तो वो फिर जो दूसरा स्टूडेंट आएगा वो फिर उसको भेज देंगे और इस तरह से चलता जाएगा।
सही।
लेकिन अ, पैसों का होना आपके पास बहुत ज़रूरी है, आपके पास रिसोर्सेज़ होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप समझ रहे हैं कि मेरे पास इस वक़्त 5 लाख है, बाकी फ़ीस जो है मैं वहाँ पे जाके कर लूँगा, तो ये बहुत मुश्किल हो जाता है। एक तरह से आप जो है अपने आप को ना मौत के कुएँ में डाल लेते हैं और आपको मोटरसाइकिल चलाना भी ना आता हो।
नहीं देखें देखिए अब जो वर्क अलाउड हो गया है, उससे तो फ़र्क पड़ेगा ना यानी।
हुँ। उससे फ़र्क पड़ेगा तो सही कि आप कमा सकते हैं, लेकिन फिर आप असाइनमेंट्स कैसे करेंगे? आप पढ़ेंगे कैसे? यहाँ की पढ़ाई वो पाकिस्तान वाली नहीं है। एक तो डिफ़रेंस है, एक तो टोटली डिफ़रेंस है पाकिस्तान के कल्चर अ, स्टडी कल्चर में और यहाँ के स्टडी कल्चर में।
हाँ। ये मेरा ये सवाल आपसे करना था कि क्या डिफ़रेंस आप उसको कैसे कहेंगे? जैसे बच्चे पूछते हैं कि हमसे आके पढ़ाई हो जाएगी, पढ़ाई कर लेंगे हम, क्या?
सबसे पहले तो अ, पाकिस्तान में ये होता है कि हमारा जो करिकुलम होता है वो तो इंग्लिश लैंग्वेज में होता है, लेकिन टीचर्स जो होते हैं वो हमें अपनी ज़ुबान में ही पढ़ा रहे होते हैं। तो मैंने सराइकी रीजन में देखा है, टीचर्स सराइकी में पढ़ा रहे होते हैं, बता रहे होते हैं। पंजाबी रीजन में ये होता है कि पंजाबी में बच्चों को समझा देते हैं। उर्दू हर किसी को आती है तो उर्दू में वो समझाते जो क्लास हो रही होती है वो उर्दू में होती है। राइट अप और जो करिकुलम है वो जो है वो इंग्लिश लैंग्वेज में होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले डिफ़रेंस तो ये आ जाता है कि यहाँ पे थ्रू आउट इंग्लिश है। तो उसमें थोड़ी-सी स्ट्रगल करनी पड़ती है।
अच्छा मैंने देखा कि पाकिस्तान में बहुत ब्रिलियंट ब्रिलियंट बच्चे एमफिल में 4 जीपीए इंग्लिश की वजह से आगे बेचारे रह जाते हैं।
हाँ जी। मार खा जाते हैं। तो हमारा 4 जीपीए अ, एक तो हमारे 4 जीपीए बहुत आ जाते हैं, ठीक है?
<laughs>
कुछ यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं वो तो माशाअल्लाह से बहुत आगे हैं 4 जीपीए देने में। तो पाकिस्तान में भी ये बड़ा सुनी-सुनाई बात है कि 4 जीपीए वाला इंटरव्यू में हमेशा फ़ेल हो जाता है।
नहीं लेकिन जैसे मैं बीज़ेडयू की बात करूँ तो उसमें मैंने केमिस्ट्री के बच्चों को पढ़ाया है तो वो केमिस्ट्री में टाइट करके देते हैं 4 जीपीए।
हाँ।
यानी सरकारी यूनिवर्सिटियाँ तो उस तरह आपका क्या ख़्याल है, दे देती हैं आसानी से?
अ, होता है कुछ-कुछ यूनिवर्सिटी में। अब बीज़ेडयू की बात बताऊँ, तो बीज़ेडयू में मैंने बहुत लोगों को देखा है कि वो 4-4 जीपीए लेके फिर रहे होते हैं, लेकिन स्किल्स नहीं होते। तो यहाँ पे ये है कि दोनों चीज़ें हैं, आपके पास नॉलेज भी हो और आपके पास उस नॉलेज को प्रेज़ेंट करना भी आता हो। अगर ये 2 चीज़ें हैं तो आपका फ्यूचर है, अदरवाइज़ आपकी सिर्फ़ स्ट्रगल होगी और बहुत सारी डिफ़िकल्टीज़ आएँगी, हर्डल्स आएँगी, जिसमें आप फँस के रह जाएँगे और आप कहेंगे ये मैं कहाँ आ गया हूँ।
लेकिन पाकिस्तान में बच्चे स्किल कहाँ से सीख लें आप मुझे बताएँ मास्टर अब मास्टर प्रोग्राम में एक स्किल कहाँ से सीखें वो?
प्रैक्टिस करके, सिर्फ़ स मास्टर प्रोग्राम में आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, आप डिफ अ अ, डिफरेंट ऑर्गनाइज़ेशन में वॉलंटियर कर सकते हैं। जब आप एज़ अ वॉलंटियर काम करते हैं, आप कहीं पे जाते हैं किसी ऑर्गनाइज़ेशन में, हफ़्ते में सिर्फ़ 2 घंटे लगा दें, कम से कम आपको ईमेल लिखनी तो आ जाए कि ईमेल कैसे लिखी जाती है, स्टार्ट कैसे की जाती है। तो ये चीज़ें सीखी जा सकती हैं, लेकिन वही है कि एक ही प्लेटफ़ॉर्म है, वहाँ से बच्चा सीख के कहाँ से कहाँ निकल जाता है और वही प्लेटफ़ॉर्म होता है, वहाँ पे ऐसे बच्चे भी होते हैं जो जैसे आते हैं, वैसे के वैसे वापस जा रहे होते हैं और उनके अंदर कोई ना उनकी पर्सनैलिटी में कोई चेंज आया होता है, ना उनके स्किल्स में कोई चेंज आया होता है। बस वो रट्टा मार के पास कर लिया दैट्स इट. तो यहाँ के नॉलेज जहाँ के जो एजुकेशन सिस्टम है वो ऐसा नहीं है। They really मीन इट.
ये बात आपकी बिल्कुल सही है कि साइंस स्टूडेंट्स को वैसे भी वो ईमेल में 1 से 2 ल 2 लाइनों से ज़्यादा हमसे लिखा ही नहीं जाता।
वो इस चीज़ों से हाँ, थोड़े से नहीं लिखा जाता, तो ये थोड़ा-सा ज़रा मुश्किल होता है इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए, साइंस स्टूडेंट्स के लिए।
<laughs>
तो रिपोर्टिंग उनके लिए थोड़ी-सी मुश्किल होती है, प्रैक्टिस नहीं होती, बात ये भी है।
हमें ना हमें वो इंट्रोडक्शन बनाना आता है, ना हमें अ, अब
वो बहुत मुश्किल है। ख़ैर पाकिस्तान में आप हो तो वो बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो आपका थीसिस लिख देते होते हैं, इवन फ़ोटोकॉपी शॉप पे आप लोग जाके अपना थीसिस जो है वो लिखवा लेते हैं।
पाकिस्तान में कभी ईमेल की नहीं होती सारी ज़िंदगी में।
तो ये चीज़ें होती हैं जो आपको स्किल्स से दूर ले जाती हैं। जब आपको पता है कि मैंने 25,000 रुपए दे के मैंने बैचलर्स का थीसिस करवा लेना है या मैंने 30,000 रुपए दे के मैंने मास्टर का थीसिस लिखवा लेना है, तो वो आप लिखवा लेते हो फिर 30,000 एक सेमेस्टर की फ़ी दे के और फिर लर्निंग क्या हुई?
अच्छा मुझे
कुछ भी नहीं।
हमें उन
अब उसमें जिसने अपना थीसिस किया है, जो फ़ील्ड में गया है, जो लैब में किया है, जिसने प्रोजेक्ट किया है, जिसने प्रैक्टिस की है, उसमें और उस इंसान में जिसने पैसे दे के थीसिस करवाया, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। जिसने पैसे दे के थीसिस करवाया, हो सकता है वो उसको 1 हफ्ते के लिए बहुत अच्छे से याद कर ले, रट्टा मार ले सब कुछ, लेकिन 1 हफ्ते के बाद भूल जाएगा उसको। लेकिन जिसने फ़ील्ड में जाके प्रैक्टिस किया उसका उसको सारी ज़िंदगी जो है वो चीज़ें याद रहेंगी, वो भूलेगा नहीं। तो ये ये गैप है हमारी एजुकेशन में और स्किल्स में ना बड़ा गैप चल रहा है, तो वो वजह ये है इस तरह से।
तो आपका ख़्याल है आपकी स्किल पॉलिश करने में पीयू का हाथ है?
नहीं। मैं वही बता रहा हूँ कि
ना जॉब्स जो आपने की
यूनिवर्सिटी जो है ना एक प्लेटफ़ॉर्म है। जो जितना एक्सेल करना चाहे वो कर सकता है। उसके पास एक प्लेटफ़ॉर्म है, उसके पास रिसोर्सेज़ होते हैं, उसके पास नेटवर्किंग होती है, उसके पास टीचर्स की अवेलेबिलिटी है, गाइडेंस मौजूद है। तो अगर आप ये करना चाहेंगे तो आपको मौक़े मिलेंगे, आप कर सकेंगे। तो अगर आप सिर्फ़ करिकुलम तक महदूद रहेंगे तो वो भी आपकी मर्ज़ी, डिग्री लेके आप वापस चले जाएँ, दैट्स इट. फिर आप 4-5 साल जो है पीपीएससी की तैयारी करते रहें, फिर पीपीएससी की तैयारी करने के बाद 3 साल आप पीपीएससी के इंटरव्यू में फ़ेल होते रहें। और मैंने ऐसे लोग देखे हैं, जो सिर्फ़ इंटरव्यू इतनी तैयारी कर लेते हैं कि हर टेस्ट पास कर लेते हैं, लेकिन इंटरव्यू फ़ेल कर जाते हैं।
ऐसी इस वक़्त
इंटरव्यू में क्यों फ़ेल कर जाते हैं वो? क्यों वो कॉन्फिडेंस लेके नहीं आ सकते, वो उस अपने आप को शो नहीं कर सकते। जो चीज़ वो लिख सकते हैं, वो मुँह से कह नहीं सकते और अगर कह सकते हैं तो उन्हें प्रॉपर वे नहीं आता कहने का। और कॉन्फिडेंस को भी अजीब तरीके से समझा जाता है कि कॉन्फिडेंस का मतलब ये है कि खुद ही आ जाओ, कि इंटरव्यू हो रहा है तो खुद ही चेयर पे बैठ जाओ, बस कहो कि नहीं ये मेरे लिए ये मैंने बैठना है। तो ये कॉन्फिडेंस हो सकता है किसी सिचुएशन में हो, लेकिन हर जगह ऐसा चलता नहीं है।
अच्छा ये बताएँ कि अगर कोई अपने पैसों पे पीएचडी करने आना चाह रहा है, उसको मिनिमम कितनी इन्वेस्टमेंट चाहिए?
अच अच्छा, इसमें बड़ा डिफरेंस है अगर आप बैचलर्स करने आ रहे हैं, अगर आप मास्टर्स करने आ रहे हैं या फिर आप पीएचडी करना आ रहे हैं।
बैचलर मास्टर्स तो बहुत महँगा है पाकिस्तानी एवरेज स्टूडेंट के लिए ना, यानी जो एक नॉर्मल बैकग्राउंड से है।
हाँ जी। हाँ जी, बिल्कुल मिडल क्लास जो है उसके लिए 30 से 35 लाख लगाना जो है वो बड़ा मुश्किल है क्योंकि 30-35 लाख एक बंदा सारी ज़िंदगी 17 ग्रेड की जो है वो जॉब करके फिर उसको मिलते हैं, वो अपना घर बनाता तो इस तरह से।
एग्ज़ैक्टली। तो ये तो फ़ीस है। ये 30-35 आप उस वक़्त के बता रहे हैं जब डॉलर ₹100 का था। अब कैनेडियन डॉलर 167 का है, अब ये 70 कैसे
हाँ जी, तो ये बहुत ज़्यादा हो गया है, लेकिन फिर भी ऐसे लोग हैं वाक़ई जो मैनेज कर जाते हैं। एक दफ़ा तो वो फँस जाते हैं, लेकिन किसी तरह मैनेज कर जाते हैं।
वो 1% होगी ना पाकिस्तानी।
लेकिन एक मिनिमम अमाउंट अगर मैं कहूँ कि आपके पास होनी चाहिए यहाँ पर आने के लिए, तो वो ये है कि कम से कम एक टर्म की फ़ी आपके पास हो।
1 सेमेस्टर की।
एक सेमेस्टर की, क्योंकि 3 टर्म्स हैं एक साल में। लेट्स से कि अगर आप फॉल में एंट्री करते हैं कनाडा में, तो फॉल में एंट्री की आपके पास फॉल की फ़ी ज़रूर होनी चाहिए, चाहे आप वो जैसे भी मैनेज करें, उधार लें, ए, कोई चीज़ बेचें या जो भी करें।
यानी 15 लाख।
फॉल की फ़ी होगी आपके पास, फॉल में आ गए, फॉल की फ़ी दे दी। फॉल में आपने 4 महीने जॉब की, कुछ ना कुछ वहाँ से आपको बच जाएगा। फीस नहीं निकलेगी, लेकिन कुछ ना कुछ बच जाएगा। तो विंटर स्टार्ट हो गया। विंटर के कोर्सेज़ की आधी फ़ी कम से कम आपके पास होगी 4 महीने काम करने के बाद। जब आप आधी जमा करा देंगे, तो यहाँ पे ये है कि आप इंस्टॉलमेंट्स में सबमिट कर सकते हैं अपनी फ़ी को, ये नहीं है कि एक साथ। 2 महीने बाद बाकी या 3 महीने बाद बाकी जो है आप वो सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद फिर समर आ जाता है, तो समर में पहले तो लोग जो है वो बिल्कुल भी कोई कोर्सेज़ नहीं लेते थे, तो समर में सिर्फ जॉब करते थे। तो समर में अगर आप चाहें तो आप सिर्फ जॉब करके वो अगले फॉल की और विंटर की फ़ी कुछ हद तक जमा कर सकते हैं। विंटर की तो नहीं, मतलब एक टर्म की फुल फ़ी निकाल सकते हैं। तो उसमें पढ़ते-पढ़ते जब आप पार्ट टाइम कर रहे होंगे, तो नेक्स्ट की आधी तकरीबन आप किसी ना किसी तरह जमा कर लेंगे। तो कम से कम जिन लोगों के पास
16-17
15 लाख 15 लाख हैं, वो सर्वाइव उनके सर्वाइवल उनके लिए बड़ा आसान है। इससे कम है तो फिर बहुत मुश्किल है। 10-12 लाख भी हो, मतलब 10 से 15 लाख एट लीस्ट होने चाहिए आपके पास, तभी आप सोचें, अदरवाइज पहले ये पैसे जमा करें फिर, या तो फिर आप अपना जो है वो डायरेक्शन जो है वो चेंज कर लें, किसी ऐसी तरफ जाएं जहाँ पे आपको फुल स्कॉलरशिप मिल जाए, Fully Funded. इसमें जर्मनी बहुत आगे है। जर्मनी की जो D A A D R जिसको पढ़ते हैं, तो वो एक स्कॉलरशिप है, वो Fully Funded होती है और उसकी मंथली पेमेंट बहुत अच्छी है।
नहीं, मेरा ख़्याल है कनाडा जितनी जल्दी आपको पीआर देता है, वो दुनिया में मेरा नहीं ख़्याल शायद ऑस्ट्रेलिया देता हो।
<clears throat> इस लिहाज से अगर इस पर्सपेक्टिव में देखा जाए तो कनाडा टॉप प्रायोरिटी है। तो यहाँ पे अगर आप सीधे तरीके से आते हैं तो बड़ी जल्दी जो है आप चीज़ों को अचीव कर लेते हैं।
एग्ज़ैक्टली।
तो ये डिफरेंस है मास्टर्स, ग्रेजुएशन और पीएचडी वालों में, मतलब जो ग्रेजुएट जो मास्टर्स के हैं और जो ग्रेजुएट जो पीएचडी पे। अब पीएचडी पे आता हूँ, मुझे बाकी प्रोविंसेस का तो आइडिया नहीं है, लेकिन कनाडा की एक स्कॉलरशिप है इंटरनेशनल डॉक्टरल स्कॉलरशिप। तो जो भी कनाडा में पीएचडी में एडमिशन सिक्योर कर लेता है, ये एक स्कॉलरशिप।
मिलती?
बाय डिफ़ॉल्ट उसके अकाउंट के साथ अटैच हो जाती है।
कोई भी दुनिया में इंटरनेशनल स्टूडेंट।
दुनिया में कहीं से भी वो आएगा, वो इंटरनेशनल स्टूडेंट है, तो ये एक स्कॉलरशिप जो कि इंटरनेशनल डॉक्टर स्कॉलरशिप है, बाय डिफ़ॉल्ट उसके अकाउंट के साथ अटैच हो जाएगी and that covers the almost half of your fee.
बड़ी अच्छी चीज़ है।
And the other scholarship क्योंकि मेरे पास दो हैं, तो दूसरी ये है कि एडमिशन स्कॉलरशिप तो अगर आपके एडमिशन क्राइटेरिया में मोर देन 80 परसेंट आपके बन रहे हैं, तो आपको ये दूसरी स्कॉलरशिप देते हैं जिसको कहते हैं एडमिशन स्कॉलरशिप। तो एडमिशन स्कॉलरशिप और इंटरनेशनल डॉक्टर स्कॉलरशिप मिला के तो मेरी फुल फ़ी जो है वो कवर होती है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह की तरफ से हुआ मेरे पास पहले एक स्कॉलरशिप थी तो मेरा वीज़ा रिजेक्ट हुआ तो मैंने अपना एडमिशन जो है वो डेफर करवा लिया था। डिफरमेंट के बाद फिर जब नेक्स्ट ईयर मैंने फिर जब स्टार्ट हुआ सेशन तो मैंने जब दोबारा एडमिशन अपना रिगेन किया, रिक्लेम किया, तो उसमें मुझे साथ ही दो स्कॉलरशिप मिल गई। बस अल्लाह की तरफ से ये था, वो रिजेक्शन में भी एक हिकमत थी जो बाद में समझ आई।
मतलब एक अगर रिजेक्शन हो भी जाती है तो डिसहार्ट नहीं होना चाहिए कि वीज़ा रिजेक्ट।
अच्छा हाँ, कनाडा की रिजेक्शंस बहुत ज़्यादा हैं और इंटायरली डिफरेंट है आपका वीज़ा प्रोसीजर और आपका एडमिशन। आप एडमिशन करवा लेते हैं, इससे आपको मतलब ये आपका सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट तो है, क्योंकि अदरवाइज़ आप अप्लाई नहीं कर सकते, लेकिन इसका कोई लिंक नहीं होगा आपके वीज़ा के साथ। आपका एडमिशन चाहे बेहतरीन से बेहतरीन यूनिवर्सिटी में हो, बेहतरीन से बेहतरीन प्रोग्राम में हो, आपका वीज़ा रिजेक्ट हो सकता है। और मेरा वीज़ा जब रिजेक्ट हुआ था तो उस पर उन्होंने ये कहा था कि मैंने एक डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं किया जो कि मैंने अपलोड किया था, जो कि उनकी वेबसाइट पे भी शो हो रहा था कि मैंने अपलोड किया है, तो वो बस रिजेक्ट कर देते हैं।
ये कहानी बहुत सुनी है, बहुत ज़्यादा सुनी है मैंने।
लेकिन ये है कि अगर आपकी फ़ाइल ठीक बनी हुई है, आपने चीज़ें सही मेंशन की हुई हैं और बैंक स्टेटमेंट ठीक है, जो प्रपोजल फिर एक आपको उधर भी लिखना होता है, जिसे कहते हैं एसओपीज़ जो है वो आपको वहाँ पे भी लिखने होते हैं।
वही सेम जो आपने ईमेल में लिखा है डिफरेंट?
नहीं, ये अलग है, वीज़े का तो बिल्कुल ही अलग है। तो
नहीं ये होता वही स्टडी प्रपोजल है या?
नहीं, ये स्टडी प्रपोजल नहीं होता, ये आपका विज़िट मतलब आप जो विज़िट कर रहे हो उससे आपको क्या फ़ायदा होगा, आप क्यों आ रहे हो, किस यूनिवर्सिटी में आ रहे हो, ये प्रोग्राम आपके लिए कितना बेनिफिशियल होगा और हम कैसे मान लें, कनाडा वाले कह रहे होते हैं कि हम कैसे मान लें कि इसके बाद आप वापस चले जाओगे, तो फिर आपको जो है वो प्रूव करना होता है कि मैं ये डिग्री कर रहा हूँ, मैं फिर वापस आके इधर जॉब करूँगा या ये मेरा फ्यूचर प्लान है और इस अरसे में तकरीबन जो है मैं अपना डिग्री कंप्लीट करके वापस चला जाऊँगा।
अच्छा अच्छा।
तो ये आपने उनको इंश्योर करना होता है।
तो आपने
वापस जाता कोई नहीं है, लेकिन ये पहले आपने उनको ये कंफर्म करना है कि मैं यहाँ पे रहने वाला नहीं हूँ और मैं वापस चला जाऊँगा।
तो ये आपने कितने पेजेस का लिखा था?
जब मैंने लिखा था मेरे तीन पेजेस बन गए थे, तो उसको मैंने शॉर्ट करके दो पेजेस तक मैं ले आया था। मैंने एक दोस्त के साथ डिस्कस किया था तो उसने मुझे बताया कि मैंने सिर्फ हाफ पेज लिखा था।
हाफ़ पेज। तो उस मैंने कहा अच्छा फिर 3 पेजेज़ मेरे ज़्यादा हो रहे हैं तो मैं इसको 2 पेजेज़ पे ले आता हूँ। लेकिन वो इस तरह से होता है कि आपने पूरी अपनी ज़िंदगी जो है ना, पुरानी और अगली, वो 2 से 3 पेजेज़ में ज आपने उतारनी होती है, आपने उनको बताना होता है।
मतलब पाकिस्तान से टाइज़ शो करनी है कि मेरी बड़ी स्ट्रॉन्ग टाइज़ है।
स्ट्रॉन्ग टाइज़ आपने शो करनी है, आपने उनको ये यकीन दिलाना है, लिटरली आपने उनको यकीन दिलाना है कि आप जो है वापस चले जाएँगे, आप यहाँ पे रहने के लिए नहीं आ रहे।
मतलब उसमें ये नहीं लिखना है कि मैं कनाडा में रहना चाहता हूँ।
ये तो बिल्कुल भी मेंशन नहीं करना। अगर आपके कोई दोस्त है मेंशन नहीं करना, अगर आपके दूर के कोई हाँ, अगर आपके दूर के कोई रिश्तेदार हैं, आपने वो मेंशन नहीं करना क्योंकि वो पहले से अज़्यूम कर लेते हैं कि ये यहाँ आके अपनी स्टडी छोड़ के इधर चला जाएगा या उधर चला जाएगा।
अच्छा दोस्त भी मेंशन नहीं करना।
सॉरी लाइट ऑफ हो गई।
सही। नहीं, नहीं
तो ये छोड़ जाएगा तो वो इस वजह से उसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है।
सही है, बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताई आपने। तो अच्छा आपने कितनी यूनिवर्सिटीज़ को कितने प्रोफेसर्स को भेजा हुआ आपको रिस्पॉन्स कितने रिस्पॉन्स आए?
मैं अ, जब ईमेल मैंने स्टार्ट की थी तो तकरीबन 50 से ऊपर ही थे।
50 से ऊपर।
तकरीबन और मज़े की बात कनाडा में कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में भी अप्लाई किया था, न्यूज़ीलैंड भी अप्लाई किया था।
ये कनाडा या जस्ट कनाडा में 50?
न्यूज़ीलैंड की भी मेरी एक दफ़ा स्कॉलरशिप हो गई थी international masters in rural development में 2014 की बात है। तो उस वक़्त मेरे पास आइल्ट्स नहीं था और मैंने आइल्ट्स के बगैर ही प्रपोज़ल लिख के वहाँ से मैं वहाँ से वहाँ पे मैंने प्रपोज़ल लिखा था। तो उनको मेरे Admission जो एप्लीकेशन थी वो पसंद आ गई, लेकिन उन्होंने कहा कि आइल्ट्स के बगैर हम नहीं देंगे। तो उन्होंने मुझे 15 दिन दे दिए कि आइल्ट्स करो, वो प्रैक्टिकल नहीं था। तो
नहीं आजकल कंप्यूटर आइल्ट्स के रिज़ल्ट तो 3 दिन में आ जाते हैं मेरे ख़्याल में।
नहीं, ये 2014 की बात कर रहा हूँ।
अच्छा, अच्छा।
2000 हाँ, 2014 की बात कर रहा हूँ। वो मैं नहीं कर सका था, फिर वो मुझे स्कॉलरशिप नहीं मिली थी। बहरहाल मैं लगा रहा, एक शौक था, जॉब करता रहा, इधर-उधर हर जगह, लेकिन लगा रहा।
पचा 50 का मतलब है आपने कोई यूनिवर्सिटी नहीं छोड़ी कनाडा की?
तो ऐसे ही था, तकरीबन हर जगह पे मैंने अप्लाई किया, लेकिन मज़े की बात यह है, एक होता है कि एक चीज़ आपके लिए लिखी हुई होती है और एक चीज़ आप जिसके पीछे भाग रहे होते हैं। मुझे ये लगता है कि मेरा यहाँ आना लिखा हुआ था, क्योंकि मेरी जो फर्स्ट ईमेल थी जिस प्रोफ़ेसर को, उसी से मुझे एक्सेप्टेंस मिली और उसी पे मेरा Admission हुआ और उसी पे मैं कनाडा आया। First email.
तो वो अ, कितनी देर में आपका रिप्लाई आ गया था?
मुझे जो रिस्पॉन्स आया था वो तो तकरीबन अब मुझे एग्ज़ैक्टली याद नहीं है लेकिन विदिन अ मंथ जो है वो आ गया था।
अच्छा विदिन अ मंथ यानी
मेरे साथ बड़ी ट्रेजेडी हो गई थी, मैं एक जॉब पे था और उस जॉब का जो प्रोजेक्ट था उसका जो है वो अ, जो फाइनल फ़ेज़ चल रहा था तो मुझे बहुत सारे इवेंट्स करवाने थे। तो जब Admission अप्लाई करना था तो उसमें मैं भूल गया।
सही।
Admission पे अ, यूनिवर्सिटी के साइट पे Admission अप्लाई करना, तो वो मेरी डेट निकल गई। तो फिर मैंने प्रोफ़ेसर से बात की कि मैं अप्लाई नहीं कर सका और इस वजह से निकल गई। तो उसने कहा मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी हूँ तो अब मैं जो है वो शिफ्ट कर रही हूँ, अब मैं नहीं दे सकती एक्सटेंशन तुम्हें, एक्सेप्टेंस। तो फिर एक प्रोफेसर थे अ, मैं एक प्रोजेक्ट कर रहा था उनके साथ दोस्ती थी, काशिफ साहब बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी में जेंडर स्टडीज़ डिपार्टमेंट में होते हैं, उनसे एक दफ़ा डिस्कस कर रहा था कि ऐसा हुआ था। तो उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि दोबारा उनसे बात करो ना प्रोफेसर से। मैंने कहा दोबारा करने से क्या होगा? उन्होंने कहा करके देखो। मैंने कहा ठीक है ट्राई करके देखते हैं। तो दोबारा प्रोफेसर से बात की, तो मैंने कहा कि मैंने किसी और से एक्सेप्टेंस ली नहीं थी और सिर्फ़ आपसे बात की थी, तो मैं एडमिशन करा नहीं सकता अदरवाइज़। तो प्रोफेसर ने फिर एक्सेप्टेंस मुझे दे दी थी। फिर जब उसने मुझे एक्सेप्टेंस दी तो फिर मैंने अपनी अच्छी मेरी जॉब थी, मुल्तान में था मैं उस वक़्त, तो वो मैंने क्विट कर दिया था, जॉब क्विट की मैंने और आइल्ट्स की फिर मैंने तैयारी की। अब अच्छा आइल्ट्स को बड़ा लोग जो है वो इसको डरते हैं इससे कि बहुत बड़ा पहाड़ है।
असल में अस,
है, होगा किसी के लिए, लेकिन ये है कि
बहुत सारे स्टूडेंट्स ना राइटिंग जो है ना क्योंकि आप आपने वो सोशियोलॉजी पढ़ी हुई है तो आप वही आपको एक एक आपने असाइनमेंट लिखना शुरू की होंगी बैचलर से राइटिंग की ना।
हुँ। हुँ।
अब साइंस स्टूडेंट को लिखना पड़ जाए कि
हाँ। अच्छा, इसमें उतना नहीं लिखना होता, ये टेक्निकल राइटिंग होती है जो आइल्ट्स में होता है। तो मैंने जब जॉब छोड़ी तो मैं फिर घर नहीं गया था। तो 1 महीना मैं मुल्तान में रहा था अ, तो मुल्तान से फिर मैं ये करता था सुबह उठता था, जो ई लाइब्रेरी है, इलेक्ट्रॉनिक लाइब्रेरी स्टेडियम के पास मुल्तान में, वहाँ जाता था मैं सुबह और शाम को मगरिब के वक़्त मैं वापस आता था।
हाँ हाँ हाँ।
फिर उसी में रमज़ान शुरू हो गया, रोज़ा रख के सुबह 8-9 बजे लाइब्रेरी के लिए निकलता, तो शाम को रोज़ा फिर खोलने से पहले जो है वहाँ से भागता था, ताकि रोज़ा खुलते वक़्त जो है मैं फिर दोस्त वो कौन-सी मार्केट है, गर्देज़ी मार्केट 6 नंबर, तो वहाँ से आके 2 समोसे ले लिए और रोज़ा खोल लिया।
अच्छा उस गर्देजी मार्केट से ही क्यों समोसे लिए कहीं और से?
क्योंकि मैं वहीं पे रहता था ना इस वजह से। <laughs> और वहाँ पे एक समोसे की दुकान है, वो उसको उसके समोसे बहुत मज़े के हैं, बहुत मज़े के हैं। वो जो एक ड्रिंक कॉर्नर है ना, उसके साथ वो समोसे वाला बैठा हाँ, उसके साथ एक है।
रशीद कोल्ड ड्रिंक कॉर्नर। सही। तो मतलब ये कौन सी बुक्स पढ़ते थे इतनी देर लाइब्रेरी में?
अच्छा, आइल्ट्स में मैंने कोई अकेडमी नहीं ली। मैं 1-2 दफ़ा अकेडमीज़ में गया लेकिन मुझे कोई अच्छा नहीं लगा, मतलब मुझे समझ नहीं आई।
और बहुत बेसिक इंग्लिश पढ़ा रहे होते हैं क्या मेरे ख्याल अकेडमीज में ना?
IELTS is about your practice आपने प्रैक्टिस करनी है। मैं क्या करता था, अब मैंने कोई अकेडमी नहीं गया, मैं किसी टीचर के पास नहीं गया, मैं क्या करता था कि मैं सुबह जब जाता था, तो मैं जाके टेस्ट करता था। टेस्ट एक वेबसाइट है ieltsfever.com इस वेबसाइट पे जाके आप जो है वो रीडिंग के टेस्ट, राइटिंग के टेस्ट और लिसनिंग के टेस्ट, ये जो है आप डाउनलोड कर लेते हैं। मैंने वो 50-50 टेस्ट डाउनलोड कर लिए थे, तो मैं डेली जाके एक टेस्ट जो है वो करता था। तो उस टेस्ट में मुझे पता चल जाता था मेरे कितने मार्क्स हैं, फिर मैं उसको ऑब्ज़र्व करता था, कहाँ मैंने गलती की, कितने टाइम में कर रहा हूँ, मुझे अपनी स्पीड इंक्रीज़ करनी है, क्या करना है। फिर थक जाता है इंसान इतने ज़्यादा देर के लिए आप फ़ोकस नहीं कर सकते।
तो आपने आईएलटीएस की तैयारी सीएसएस की तरह की है?
तकरीबन इसी तरह से। फिर मैं दोपहर में कुछ इंग्लिश की बुक्स उठा के मैं पढ़ने लग जाता था। फिर वहाँ जब अ, जब मैंने पहली बार वो बुक उठा के मैंने पढ़ी तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि मैं 6 से 7 पेजेज़ पढ़ गया हूँ, लेकिन मैं सिर्फ़ रीड कर रहा हूँ, मैं उस इन्फॉर्मेशन को रिटेन नहीं कर रहा। मतलब मैं सिर्फ़ रीड करता जा रहा हूँ। फिर मैंने दोबारा उसको फिर मैंने प्रैक्टिस की कि मैं जो पढ़ रहा हूँ वो मुझे पता हो कि मैं पढ़ क्या रहा हूँ, उसमें लिखा क्या हुआ है, ताकि जब मेरे 2 पेजेज़ गुज़र जाएँ तो मुझे पता हो कि पीछे क्या लिखा हुआ था।
बड़ी आपने इम्पोर्टेंट बात की है।
तो फिर मैंने उसको प्रैक्टिस किया, तो आहिस्ता-आहिस्ता टाइम के साथ-साथ फिर हो गया। फिर मेरे एक एक सेक्शन में बैंड कम आ गए, लेकिन मुझे तो तो हर बैंड के साथ फिर एक जस्टिफ़िकेशन होती है कि आपके बैंड जो हैं वो इतने हैं तो क्यों हैं? उस पे जो जस्टिफ़िकेशन थी उससे मुझे क्लियर हो गया कि ये मेरे बैंड ठीक नहीं आए। तो मैंने उसको दोबारा रीटेस्ट के लिए अप्लाई किया, उसपे भी तकरीबन 18 से 20 हज़ार रुपए फ़ीस होती है। तो अगर आपके चेंज ना हो, तो वो फ़ीस वापस नहीं होती, लेकिन अगर आपके चेंज हो जाएँ तो वो फ़ीस वापस मिल जाती है। तो मेरा वो बैंड फिर बढ़ गए थे और वो फ़ीस भी वापस मिल गई थी।
आपका बैंड फाइनल कितना बना था?
फाइनल मेरा जो ओवरऑल बैंड था वो 7 था।
सही, ज़बरदस्त। और ये बताएँगे यहाँ आने के बाद टीए मिलने के चांसेस कितने होते हैं? आसान होता है, मुश्किल होता है, क्या होता है?
अगर आप मास्टर्स के स्टूडेंट्स हैं तो टीए मिलना काफ़ी मुश्किल होगा अ, लेकिन मिल मिलता भी है और लोग अ, कर भी रहे हैं टीए, जो मास्टर्स में हैं, ऐसे लोग जो हैं वो कर रहे हैं। आपको एक्सेप्शनल होना पड़ेगा, आपको नेटवर्किंग करनी पड़ेगी, आपको प्रोफ़ेसर के साथ जो है वो अ, इंटरैक्ट करना।
तो पाकिस।